आपका स्वागत मेरी चैनल के और चलिया आज हम बात करते हैं कि बाइक में कैसे आग लग जाती है और कैसे बाइक जल जाती है क्या रीजन होता है तो हम पूरा आपको पहले दिखाते हैं तो बाइक आप देख पारेंगे जो हमारा वाइजर है यह बिल्कुल जल गिया है आपको बताते हो जैसे कि बाइक इस टार्ट नहीं होती है और हम इस टरीके से पलग खूल देते हैं और ऐसे इस तरी है जब इस तरीचे से हम current च motor जेक करते हैं जैसे हम किक मारते हैं और या किसी बाइट में transfer self होती है तो सेल्फ मारते हैं तो जब हम सेल्फ मारते हैं चाड़े हमारा on होता है उसके बाद क्या होता है यहां पर हमारा यहां से पेट्रोल फेक देता है तो इसके अंदर पेट्रोल फेक देता है इसके अंदर जो होता है करेंट किसी बाइट में जैसे सही रहता है और वो मार देता है तो यहां से क्या होता है पेट्रोल फेकने के बाद यहां पर चिंगारी मारती है तो बाइट में अचानक से आग लग ज कि तर्केसे जलेगा इसके अंदर में जो कारनता आग लगने ये कारंता कि आप निर्पीर से नहीं लगाया गया तो आपकोziękuję करना कभी भी यहां से चेक नहीं करना इस तरह के से करंट नहीं तो बाइक में भाग लग सकती है आपको जब भी करना इसको दूर में रखना प्लाक वायर को तभी चेक करना है नहीं तो आपका बाइक किसी तरह किसी जलेगा जैसे कि यह बाइक पूरा जल चुकी है जहां तक कि ये बाइक बाइक बज गया जलते जलते reads right link जला ज्यादे नुक्सान नहीं हुआ है दुब है दोगर है जला मटगाड हो जला चेण कबर जला इस तरीके से आपको कराण चेक करना जिससले आपका नुक्सान नहीं हो ने ही तो आपके साथ भी इसी तरीके से होगा तो देख पर होंगे आग ऐसा फगड़ लिया था कि पूरा ही ज्यादे हीट किया था जिसके कारण सी सावसा भी जल गया इसी तरिके से आपको क्रांट चेक करना है यानि फलक अडप्टर को दूर से ही चेक करना है और तब जाके आपको कोई तरह का दिक्षात नहीं होगा विडियो अच्छा लगे तो लाइक करते ना चैनल पर नहीं होगा तो अश्क्राइब करते ना नेस्ट कोडियों पर मिलता है जब तक विजय को थांग्स बैबाए